है तो कोई भी PCOD का पेशेंट अपने आप को कितने टाइम में हील कर सकता है?
सी मैंने बहुत सारे पेशेंट्स देखे हैं, मेरे खुद के पेशेंट्स हैं, तो मैंने उन्हें देखा है दो दो महीने में भी ठीक होते हुए, ठीक है, एक एक महीने में भी ठीक होते हुए देखा और उन्हें कंसीव करते हुए देखा है। बहुत सारे मेरे पास लेडीज़ आती हैं जो कंसीव नहीं कर पा रही होती हैं, एक एक महीनों में उन्होंने कंसीव किया है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Himanshu Bhatt. फीमेल्स में आज के समय PCOD और PCOS की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कॉमन हो चुकी है, लेकिन लोग इसका इलाज केमिकल वाली दवाइयों में ढूंढते हैं, लेकिन PCOD और PCOS एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है जो हमारे खान पान खराब होने की वजह से, हमारा लाइफस्टाइल खराब होने की वजह से फीमेल्स में आजकल बहुत कॉमन देखी जा रही है। इसलिए The Health Show में आज हम Paridhi Gupta से जानेंगे कि कैसे आप अपनी नेचुरल डाइट से, अपने खान पान से PCOD और PCOS की प्रॉब्लम का एक महीने में ही सॉल्यूशन पा सकते हैं और इलनेस से वेलनेस की तरफ बढ़ सकते हैं। यानी कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि PCOD के सॉल्यूशन के लिए क्या खाएं, कब खाएं और कितना खाएं। तो वेलकम परिधि, स्वागत है आपका।
Thank you so much.
PCOD और PCOS, लोगों को कई बार इसमें कंफ्यूजन रहता है, तो सबसे पहले तो आप यही कंफ्यूजन दूर करिए कि ये PCOD और PCOS है क्या।
ठीक है, देखिए PCOD और PCOS एक तरह से एक ही बीमारी के दो फॉर्म्स हैं। PCOD जो है वो बिगिनर फॉर्म है और जो PCOS है वो उसका एक्सट्रीम फॉर्म है। जब वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है बीमारी तो वो PCOS में कन्वर्ट हो जाती है। PCOD में क्या होता है, पॉलीसिस्टिक ओवरी डिसीज़, इसमें सबसे पहले जो हमारे ovaries हैं वो इमेच्योर एग्स को रिलीज़ करना शुरू करती हैं और साथ साथ हमारे ओवरी में स्वेलिंग आना शुरू होती है। इसकी वजह से Irregular periods का प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा होता है, यूजुअली एक्सेसिव ब्लीडिंग होती है। अब PCOS में जो हमारे ovaries अभी तक एग्स रिलीज़ कर रही थी, इमेच्योर एग्स, इसके साथ साथ एक एंड्रोजन ना, नाम का हार्मोन होता है, वो भी साथ में रिलीज़ होना शुरू हो जाता है और इसकी वजह से ये जो इमेच्योर एग्स हैं ये सिस्ट का फॉर्म लेने लगते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है और बहुत दर्द देने वाली प्रॉब्लम हो जाती है।
किसी भी फीमेल को जब PCOD की प्रॉब्लम है उसको कैसे पता चलेगा कि उसको PCOD या PCOS है, यानी इनके symptoms क्या हैं?
सबसे पहले symptoms तो पीरियड्स से शुरू होते हैं। जो पीरियड्स है वो इरेगुलर हो जाएंगे, या तो बहुत बहुत टाइम में आएंगे या बहुत जल्दी जल्दी आना शुरू होंगे। जब भी आएंगे बहुत पेनफुल होगा, मेंस्ट्रुएशन साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है, ओव्यूलेशन साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है। जो थर्टी डेज़ का साइकिल होता है, twenty eight to thirty four days का जो साइकिल होता है वो एक्सटेंड कर जाता है thirty five, forty, sixty days तक, इनफैक्ट और भी ज़्यादा लंबे समय तक वो एक्सटेंड कर जाता है। तो पीरियड सबसे पहला सिम्टम है जिससे आप पता लगा सकते हैं कि आप PCOD की तरफ जा रही हैं या नहीं। इसके साथ साथ आपको आपके चेहरे पे बाल आने शुरू हो सकते हैं, फेशियल हेयर की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा आ जाती है, यूजुअली आपके चिन एरिया में वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, तो वो भी एक बहुत बड़ा सिम्टम है PCOD का।
और आजकल तो लोग इसका दवाइयों में इलाज ढूंढ रहे हैं, लेकिन अगर किसी भी फीमेल को PCOD की प्रॉब्लम है, इसका कारण क्या है पहले? क्योंकि इलाज से पहले तो कारण पता होना चाहिए ना, तो कैसे आजकल इतनी ज़्यादा ये प्रॉब्लम डेवलप हो रही है?
PCOD की सबसे पहले प्रॉब्लम शुरू होती है ओबेसिटी से। इंडिया में ओबेसिटी जो है वो आज की तारीख में सबसे बड़ी समस्या है।
हम्म।
अब उसमें भी फीमेल्स जो हैं वो they are more prior to obesity. Females में मोटापा ज़्यादा देखने को मिलता है। This is also because of sedentary lifestyle. Technology इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि हम यूजुअली मेहनत नहीं करना चाहते। जो चीज़ें हम घर पे बना सकते हैं वो भी हम पैकेट से लेके ख़रीदते हैं, बाज़ार से लेके ख़रीदते हैं। हम बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो गए हैं जोमेटो और स्विगी पे। इंस्टेंट चीज़ें चाहिए, हम मेहनत नहीं करना चाहते। वर्कआउट यूजुअली लेडीज़ नहीं करती हैं, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग नहीं करती हैं, योगा नहीं करती, किसी भी टाइप की फिजिकल एक्टिविटी, एक डेडिकेटेड स्लॉट जो होना चाहिए, जैसे एक डेडिकेटेड स्लॉट होता है नहाने के लिए, खाना खाने के लिए, उसी तरह से आपके लाइफस्टाइल में एक डेडिकेटेड स्लॉट होना चाहिए एक प्रॉपर वर्कआउट के लिए और प्रॉपर डाइट के लिए।
मतलब आलसी जीवन जो हमारा आजकल हो गया उसकी वजह भी PCOD हो रही है,
सबसे बड़ा रीज़न है ओबेसिटी और आपका जो ख़राब खान पीन है, ख़राब लाइफस्टाइल है, ये सबसे बड़ा रीज़न है PCOD का।
और इसमें लैक ऑफ एक्सरसाइज भी, और जो प्रॉपर स्लीप नहीं लेता है, जो प्रॉपर सोते नहीं है, और क्या टेंशन भी PCOD का कारण बनता है?
बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी बिल्कुल, स्ट्रेस भी एक PCOD का कारण है। यूजुअली स्ट्रेस हार्मोन जो है वो हमारे ईट ईटिंग साइकिल को और स्लीप वेक साइकिल को डिस्टर्ब करता है। तो जहाँ पे हमारी ईटिंग हैबिट्स ख़राब होंगी, जब हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड होते हैं, हम लोगों को ऑटोमेटिकली मन करता है हम बहुत ज़्यादा कार्ब्स खाएं।
हम्म।
आपने खुद नोटिस करा होगा, आप ओवर ईटिंग करने लगते होंगे। अगर आपको बहुत टेंशन हो रही है, यार मुझे पिज़्ज़ा खाने का मन कर रहा है, पिज़्ज़ा की क्रेविंग हो रही है, चॉकलेट की क्रेविंग हो रही है, हाई कैलोरिक फूड जो होते हैं उसकी क्रेविंग यूजुअली होती है बिकॉज स्ट्रेस आपके माइंड को थकाता है। You are mentally tired, you are mentally disturb, तो आपको इंस्टेंट एनर्जी की ज़रूरत होती है, जिसके लिए आपको हाई फैट और हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट की ज़रूरत लगती है उस टाइम पे, पर वो क्रेविंग होती है, वो हमारी बॉडी की डिमांड नहीं होती है, हम उसको रेजिस्ट नहीं कर पाते। We end up eating high caloric food और उसकी वजह से हमारा ओबेसिटी बढ़ता है। जो स्ट्रेस से हमें हमें खाना चाहिए था, एक्चुअली जो हमें खाना चाहिए था उसकी जगह हम ऑलरेडी एक हाई कैलोरिक डाइट ले चुके और एक्सरसाइज तो हम कर ही नहीं रहे थे।
PCOD या PCOS और कौन सी बड़ी प्रॉब्लम को क्रिएट कर सकता है?
PCOD और PCOS अपने आप में बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हैं। इसके साथ सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो इनफर्टिलिटी का रिलेटेड है, और इसके साथ साथ अगर आप कंसीव करते भी हैं तो उसमें बहुत सारे चांसेस रहते हैं कि आपको प्रॉब्लम आती है, मिसकैरेज होने के चांसेस रहते हैं, बेबी हेल्दी नहीं होता, या आपकी पोस्ट नेटल health, बेबी होने के बाद आपकी health उतनी अच्छी ना रहे जितनी आपकी PCOD और PCOS के बिना रह सकती थी।
तो ये सब तो इसके कारण हो गए और क्या-क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा रोल प्ले करती है हमारी डाइट।
जी। बिल्कुल।
कई लोग तो कई लोग क्या कई डॉक्टर्स कहते हैं कि केवल अगर आपने अपनी डाइट सुधार ली ना तो आप इसे क्योर कर सकते हो।
जी।
तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप भी बहुत से पेशेंट को देख रहे हो PCOD के, तो क्या खाना चाहिए, किस डाइट प्लान को फॉलो करना चाहिए, अपने रोज़मर्रा के खान पान में क्या-क्या शामिल करें कि PCOD ठीक हो जाए?
बिल्कुल। ठीक है।
देखिए, डाइट यूजुअली हमारी टू मील्स दिन की हैवी होनी चाहिए और बाकी थ्री मील्स हमारे दिन की लाइट होनी चाहिए। So you can decide what timing suits you. For example, मैं एक बहुत ईजी आपको एक डाइट चार्ट बता सकती हूँ, बहुत ईजी जो आप हर कोई फॉलो कर सकता है। अगर आप सुबह ऑन एन एवरेज सात बजे सुबह उठते हैं तो आप फ्रेश होते हैं, फ्रेशन अप होने के बाद आपको कुछ ज़रूरत लगती है कुछ खाने की, तो आप सबसे पहले एक वार्म ग्रीन टी से शुरू कर सकते हैं। आप सी सी एफ टी से शुरू करते हैं। सी सी एफ टी में क्यूमिन, कोरिएंडर सीड्स और फेनिल, तीन चीज़ें, जीरा, आपके धनिए के बीज और सौंफ। ये चीज़ों को आप एक ग्लास पानी में तब तक उबालिए जब तक कि वो आधा कप ना रह जाए, आधा ग्लास ना रह जाए। आप उसको छान के आराम से सिप करके पीजिए। उसके बाद दो से तीन घंटे अपने आप को ब्रेक दीजिए। उसके बाद आपका जो ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह बजे का एक मेन स्लॉट होगा, उसमें आप एक हैवी मील लीजिए, ठीक है। एक हैवी मील लेने के बाद उसके बाद आप थोड़ा सा समय फिर रुकें, दो घंटे तीन घंटे के बाद आप एक डेडिकेटेड फ्रूट बाउल ले सकते हैं, सैलेड्स ले सकते हैं। यूजुअली हम सुबह आलू के पराठे खाते हैं, उसके बाद दोपहर में हर चार घंटे बाद फिर हमें तीन चार रोटी चाहिए होती है, दाल सब्जी दही वगैरह सब कुछ चाहिए होता है। फिर हमें शाम को फिर भूख लग जाती है तो हम पकौड़े और समोसे खा लेते हैं, टिक्की खा लेते हैं, और फिर रात को हम खाना खाते हैं, उसमें भी फिर हम कुछ ना कुछ हैवी खाते हैं। सो, आपने अभी एक अपने मॉर्निंग का और अपने दोपहर का दो मेन जो आपकी बड़ी डाइट थी उनको कट करके आप बीच में ले आए, बारह बजे के अराउंड ले आए। इसी तरह से आपको अपनी शाम की डाइट को कट करके थोड़ा पीछे ले आना है। जो लोग खाने को बहुत ज़्यादा लेट खाते हैं, माइंड कीजिएगा हिमांशु जी, जो लेडीज़ खाने को बहुत ज़्यादा लेट खाती हैं, नौ, साढ़े नौ, दस बजे, क्योंकि बहुत सारी लेडीज़ वर्किंग होंगी तो वो ग्यारह ग्यारह और बारह बारह बजे तक भी, जिनके फैमिली मेम्बर्स पार्टनर्स देर से आते होंगे, उनके यहाँ डिनर बहुत लेट होता है। यूजुअली आजकल ये चीज़ ट्रेंड में है और ये बहुत बड़ा कारण है आपकी ओबेसिटी का, आपकी PCOD का। तो अपने आप डाइट को अगर आठ बजे शिफ्ट कर सकते हैं, that is considered as a best time to eat, क्योंकि उसके बाद आपको एटलीस्ट बारह घंटे तक की इंटरमिटेंट फास्टिंग करनी चाहिए। आपने आठ बजे अपना डिनर कर लिया, अगले दिन सुबह आप सात, साढ़े सात, आठ बजे अपने सी सी एफ टी पे या ग्रीन टी पे पहुंच गए हैं। तो इस तरह से अगर आप अपने चार डाइट लेते हैं, चार मील्स लेते हैं, एक दो छोटी और दो बड़ी, तो आपकी डाइट जो है आपकी बॉडी उसको अच्छे से एसिमिलेट कर पाएगी, उसे अच्छे से डाइजेस्ट कर पाएगी और आपके बॉडी के अंदर ओवर कैलोरीज नहीं जाएंगी, आप उसको ईजीली बैलेंस कर पाएंगे।
लेकिन डाइट में शामिल क्या क्या करें? चाय तो आपने बता दी ना कि सुबह ये आप चाय पी सकते हैं और दो छोटी मील दो बड़ी मील, लेकिन उन छोटी मील में क्या खा सकते हैं?
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि कई लोगों की तो छोटी मील ही कुछ लोगों की बड़ी मील से ज़्यादा होती है, तो छोटी मील में क्या क्या शामिल होना चाहिए?
जी। देखिए, PCOD और PCOS आयुर्वेद के अनुसार एक कफज दोष है। तो जो भी चीज़ें, जो भी फूड हमारे शरीर में कफ दोष को बढ़ाने वाले हैं, जैसे कि केला, जैसे कि आलू, जितने भी हाई कैलोरिक मील्स हो गई, जैसे कि घी, देसी घी, अब बहुत सारे लोग यहाँ पे क्लैश करके बोल सकते हैं कि देसी घी तो सुपर फूड है, वो तो हर कोई खा सकता है, बट देसी घी का भी एक क्वांटिटी फिक्स होना चाहिए कि आप एक दिन में आधे से एक चम्मच मैक्सिमम टू मैक्सिमम देसी घी कंज्यूम कर सकते हैं, that too in your dal और rotis, no more than that. Refined oils आपको बिल्कुल अवॉइड करने हैं, टोटली आपको किसी भी तरह का प्रोसेस्ड ऑयल नहीं खाना है। चिप्स मार्केट के आते हैं वो आपको बिल्कुल नहीं खाने हैं, मैदा का बिल्कुल परहेज रखना है। साथ ही साथ जितनी भी चीज़ें चिकनी होती हैं, जो भी चीज़ें चिकनी होती है, जैसे कि आपकी चीज़ हो गई, आपका बटर हो गया, इन सारी चीज़ों को आपको अपनी डाइट में एक्सक्लूड करना पड़ेगा। और बहुत सारे लोग अभी ये, हाँ, उन लोगों को ये भी डाउट होगा कि चावल खाएं या नहीं, तो चावल को आप मिलेट्स से रिप्लेस कर सकते हैं।
हम्म।
आप उसकी जगह जो, आप चावल की जगह ज्वार खा सकते हैं, बाजरा खा सकते हैं, समक राइस खा सकते हैं, बार्नयार्ड मिलेट खा सकते हैं। So there are a lot of options in millets. Quinoa खा सकते हैं, किनुआ इज़ वेरी गुड। तो आप ये सारे ऑप्शंस राइस के रिप्लेसमेंट में ले सकते हैं। सेम एज द रोटी, आप नॉर्मल वीट रोटी को अवॉइड करके मल्टीग्रेन रोटी ले सकते हैं, बाजरे की रोटी ले सकते हैं, ज्वार की रोटी ले सकते हैं। और इन सारी रोटियों में जौ की रोटी सबसे श्रेष्ठ मानी जाती है डाइट के लिए।
अब इस चीज़ को थोड़ा हम सिंपल करते हैं क्योंकि हो सकता है कई लोगों को कंफ्यूजिंग लग रहा हो।
हम्म हम्म
कौन सी सब्जियां खा सकते हैं या कौन सी छोड़नी है,
सब्जियों में आप आलू कम खाइए, आप हरी सब्जियां जितनी हैं आप पेट भर के खाइए। हरी सब्जियां खाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ हाई कैलोरिक में आपके लिए आलू एक ऐसा आता है, अलग-अलग तरह के आलू आते हैं, कंद आते हैं, अरबी हो गई, भिंडी हो गई, कटहल हो गया, जिन भी सब्जियों में लेस होता है वो आपको अवॉइड करनी चाहिए।
और इसके अलावा केवल सीजनल खाएं, यानी
बिल्कुल सीजनल और लोकल, जो आपके यहाँ लोकली ग्रोन होता है और जो सीजनल है, सबसे सस्ती सब्जी जो आपके यहाँ पे अवेलेबल है वो आपको खानी चाहिए।
मतलब गर्मियों का सीज़न है तो वही सब्जी खाएं जो गर्मियों में आ रही है।
बिल्कुल।
जैसा आप शिमला जैसी जगह पे हैं या ऐसी जगह पे जो बहुत ठंडे इलाके हैं, तो उस ठंडे इलाके में ठंडी सर्दियों वाली सब्जियां ही खाएं। ऐसा नहीं है कि आपके कोई गर्म गर्म वाले इलाके से सब्जी आ गई आपने खा ली नुकसान ही पहुंचाएगी।
हम्म
ये तो फल की बात हो गई। अब फ्रूट्स आते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा विपरीत आहार का पालन लोग फूड में करते हैं और फ्रूट्स में करते हैं, सॉरी। तो कौन सा फल खाना चाहिए और कौन सा फल छोड़ना चाहिए?
गर्मियों में भी अगर आप खा रहे हैं तो आपको तरबूज नहीं खाना चाहिए, तरबूज इसमें टोटली अवॉइडेड है। आपको केला नहीं खाना चाहिए। आपको आम अगर खाना है तो आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम दिन का एक आम खा सकते हैं, no more than that, and that too in season. अगर आप out of the season specially मंगवा के खा रहे हैं so that is going to harm you. जब पीक गर्मी होती है, जून जुलाई का टाइम होता है, आम का मौसम आता है, अच्छे से खूब सीजन में आम होते हैं, तभी आप आम खाएंगे, वो भी maximum to maximum one to one a day. इससे ज़्यादा तरबूज का आपको स्पेशली रखना है, क्योंकि यूजुअली फ्रूट्स में भी एक चीज़ है कि आप फ्रूट्स कभी भी रात में कंज्यूम नहीं करेंगे। Ayurveda do not allow to eat fruits at night. तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, आप फ्रूट्स खा रहे हैं ना तो जब सनलाइट है टिल फोर पी एम, आप फोर पी एम से पहले पहले अपने फ्रूट्स कंज्यूम कर लीजिए। No, none of the fruits is going to harm you except banana and watermelon.
Okay, तो ये सारी चीज़ें लोग खा सकते हैं।
जी
वही फ्रूट्स का भी है कि फ्रूट्स भी आपको सीजनली खाने हैं।
जी बिल्कुल।
लेकिन एक चीज़ इसमें आप बताइए कि कई लोग क्या करते हैं ना, किसी भी फल को किसी भी फल के साथ मिला के खा लेते हैं, तो कौन से फल, जिसे हम विपरीत आहार बोलते हैं, तो कौन से फल को किसके साथ ना मिलाया जाए?
जी। जी। आइडियली तो किसी भी फ्रूट को आपस में नहीं मिलाना चाहिए। जैसे जैसे लोग कुछ भी फ्रूट चाट बना देते हैं, खट्टे फल भी एक साथ आ गए, मीठे फल भी एक साथ आ गए, पपाया भी उसमें आ गया, केला भी आ गया और संतरा भी आ गया, मेलन्स भी आ गए, तो ये आपको नहीं करना है। अगर आप कोई भी फ्रूट खा रहे हैं तो आप एक फ्रूट चूज़ करिए और एक फ्रूट की ही अपनी चाट बना के आप आराम से खा सकते हैं।
आपने सारी चीज़ें बताई कि ऑयली नहीं खाना और जंक फूड फास्ट फूड नहीं खाने, फल और सब्जियां बता दी, लेकिन आजकल लोग दूध का बहुत ज़्यादा सेवन करते हैं और डेयरी प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा प्रचलित है, तो PCOD या PCOS का पेशेंट दूध पी सकता है नहीं पी सकता?
हम्म। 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 जी। आइडियली दूध नहीं पीना चाहिए, और अगर पीना भी है, अगर आपको लगता है कि आप बिना दूध के नहीं रह सकते हैं, तो there are a lot of vegan options जिसमें आप दूध पी सकते हैं। जैसे आप सेसमी मिल्क ले सकते हैं या आप आमंड मिल्क ले सकते हैं, आप कोकोनट मिल्क ले सकते हैं in a lesser quantity, thin coconut milk आप ले सकते हैं। तो आप डेयरी यहाँ पे अवॉइड करें तो आप जल्दी हील हो सकते हैं। So it's better to avoid dairy, और अगर आपसे नहीं होता इन केस तो आप you can consume like half a cup, like more, not more than hundred M L per day, hundred M L तक, इससे ज़्यादा नहीं, and that too occasional, not every day.
मतलब हंड्रेड एम एल ले सकते हैं Occasionally, मतलब हफ्ते में एक आध बार कभी ले लिया तो, या दस पंद्रह दिन में एक बार।
हाँ, एक बार दो बार, हाँ हाँ हाँ, उतना ले सकते हैं।
और इसके अलावा डेयरी प्रोडक्ट्स तो और भी होते हैं, जैसे पनीर होता है, घी तो आप ऑलरेडी मना कर चुके हो, और पनीर के अलावा दही बहुत ज़्यादा प्रचलित है, मट्ठा प्रचलित है, तो क्या इनको भी ले सकते हैं?
जी। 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 आयुर्वेद में तक्र कहा गया है बटर मिल्क को। अब उसको बनाने का रेशो होता है वन बाय फोर। तो आप एक चम्मच अगर दही ले रहे हैं तो उसमें आप चार चम्मच पानी मिलाएंगे और उसको आप अच्छे से विस्क करेंगे। अगर आप तक्र पीते हैं, बटर मिल्क पीते हैं, तो आप उसको पी सकते हैं, एंड that to एक कटोरी तक।
एक कटोरी, मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना।
जी। और वो भी दिन में, रात में किसी को भी दही नहीं खानी चाहिए, तक्र नहीं लेना चाहिए।
आज के समय में अल्कोहल का बहुत ज़्यादा प्रचलन है और नॉनवेज का भी, खैर वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन और तीसरी चीज़ आजकल वीगन आ रही है, लेकिन अल्कोहल और नॉनवेज किस लेवल पर नुकसान पहुंचा सकता है PCOD में?
जी। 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 हर लेवल पर। अगर आपको PCOD और PCOS है, अगर आपको PCOD की बिगनिंग है तो आपके लिए बहुत आसान है, आप बिल्कुल बिगनर लेवल पे कुछ समय के लिए अगर आप अवॉइड कर देंगे, जब तक आप हील ना हो जाए, सिर्फ तब तक भी अवॉइड कर देंगे तो आप बहुत जल्दी ठीक हो सकते हैं। और अगर आपको PCOS है, so you should completely avoid alcohol and non vegetarian food, because again you are eating flesh, it is a very high caloric. So अगर आप हाई कैलोरिक डाइट ले रहे हो, हाई फैट डाइट ले रहे हो, तो that is going to harm you.
तो डाइट के अलावा एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो एक्सरसाइज।
जी।
तो कौन से योगा आसन PCOD के पेशेंट को करने चाहिए जिससे उसको जल्दी रिलीफ मिले?
PCOD के लिए सबसे अच्छा है भुजंगासन आप कर सकते हैं, पर्वतासन कर सकते हैं, सूर्य नमस्कार is one of the best आसन सीक्वेंस जो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा आपको प्लैंक पोज करना चाहिए because that is something जो आपके कोर पे बहुत ज़्यादा फोकस करता है and actually helps to heal your uterus. तो आप प्लैंक पोज करिए, जैसे हम दंडासन भी बोलते हैं।
इसके अलावा जितने भी पॉस्चर्स जो आपके कोर को यूज़ करते हैं, जितने भी आसन जिनमें आपका पेट इस्तेमाल होता है, जैसे चक्की चलाना हो गया, जैसे कि हल चलाना हो गया, हल आसन, इस तरह के आसन जो भी हैं वो आप सब कर प्रैक्टिस कर सकते हैं। और सबसे अच्छा रहेगा कि आप कोई भी एक बैलेंस्ड सीक्वेंस लें। अगर आप किसी एक योगा टीचर से गाइडेंस ले सकते हैं, जिम ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर जुम्बा कर सकते हैं, जो भी आप फिजिकल एक्टिविटी जिस तरह से भी अपने डेली रूटीन में बढ़ा सकते हैं, आपको उतना बढ़ा लेना चाहिए।
एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रह गई है, पानी।
जी,
पानी को किस तरीके से पिए, कितना पिए और कैसे पिए?
जब प्यास लगे तब पानी पिएं, रात को पानी ना पिएं, और जब पिएं गुनगुना पिएं। गुनगुना पानी जो आपको गर्म भी ना लगे और बिल्कुल ठंडा भी ना हो, जो बिल्कुल मीडियम लेवल का होता है ना, वो आप पानी कंज्यूम कर सकते हैं।
देखिए, दूध छोड़ने का मतलब है चाय कॉफ़ी भी छोड़नी पड़ेगी, और चाय कॉफ़ी में अगर लोग दूध नहीं डालेंगे तो क्या ब्लैक टी और ब्लैक कॉफ़ी पी सकते हैं?
हम्म ब्लैक कॉफ़ी वो ले सकते हैं, ग्रीन टी पी सकते हैं।
कितनी?
One cup a day is more than sufficient.
One cup a day.
Yes.
तो कितने टाइम में, क्योंकि लास्ट क्वेश्चन है, इन सारी चीज़ों को अगर मैनेजमेंट के साथ फॉलो किया जाए तो कोई भी PCOD का पेशेंट अपने आप को कितने टाइम में हील कर सकता है?
सी मैंने बहुत सारे पेशेंट्स देखे हैं, मेरे खुद के पेशेंट्स हैं, तो मैंने उन्हें देखा है दो दो महीने में भी ठीक होते हुए, ठीक है, एक एक महीने में भी ठीक होते हुए देखा और उन्हें कंसीव करते हुए देखा है। बहुत सारे मेरे पास लेडीज़ आती हैं जो कंसीव नहीं कर पा रही होती हैं, एक एक महीनों में उन्होंने कंसीव किया है, ठीक है। सो इट डिपेंड्स अपॉन कि आपका PCOD कौन से लेवल पे है, PCOS कौन से लेवल पर है। ऐसा नहीं है कि आप PCOD और PCOS के होते हुए कंसीव नहीं कर सकते या वो हील नहीं हो सकता या आपकी चीज़ें ठीक नहीं हो सकती। It depends upon the level, because her patient अलग होता है, हर किसी के symptoms अलग होते हैं, किसी की चीज़ बहुत पहले से चल रही होती है। फॉर एग्जांपल PCOD और PCOS में इंसुलिन रेजिस्टेंस भी इंक्लूडेड होती है। कोई कोई लेडीज़ जो होती हैं इंसुलिन रेजिस्टेंट हो जाती हैं या बहुत ज़्यादा ओबीज होती हैं, ठीक है। तो इट डिपेंड्स अपॉन कि उनका इंसुलिन अगर रेजिस्टेंस है तो उनको हील होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। So it depends upon symptoms कि उनको कितने symptoms अभी तक डेवलप हुए हैं, किस स्टेज तक उनका PCOD PCOS गया है।
लेकिन यह है कि परमानेंटली क्योर कर सकते हैं नेचुरल डाइट से।
Yes, definitely it can be reversed.
थैंक यू परिधि आपका कि आपने बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमें दी। उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपने PCOD और PCOS के प्रॉब्लम को सॉल्यूशन अपनी डाइट के माध्यम से कैसे पा सकते हैं वो आपने काफ़ी कुछ जाना होगा। लेकिन आपको एक सजेशन देना चाहूँगा कि खुद से डॉक्टर ना बने, क्योंकि खुद से डॉक्टर बनने के चक्कर में लोग अपनी प्रॉब्लम को ना और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इसलिए जब भी आपको किसी health से रिलेटेड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहिए तो सबसे पहले उस प्रॉब्लम के क्रिएट होने की वजह ढूंढें, यानी उसे डायग्नोज कराएं, और उसके बाद किसी health कंसल्टेंट से उसके बारे में बात करें। अगर आप परिधि से बात करना चाहते हैं तो इनका नंबर और डिस्क्रिप्शन में दिया है, पिन कमेंट में भी दिया है, तो आप वहां इनसे कांटेक्ट करके इनसे भी कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे अलग-अलग वीडियोस के माध्यम से आपको आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने का, ताकि आप भी इलनेस से वेलनेस की तरफ बढ़ सके। धन्यवाद।